जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि सभी लोग शानदार जबरदस्त जिंदाबाद होंगे। देखिए, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आरपीएफ एसआई और कांस्टेबल के डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, क्योंकि फॉर्म भरने से पहले कहीं ना कहीं आपको सारे Documents कलेक्ट करके रखने होंगे, बनवाने पड़ेंगे, तभी जो है आप एक सही वे में और कॉन्फिडेंट से फॉर्म भर पाइएगा, एग्जाम दे पाइएगा। Documents के अभाव में सारा मेहनत व्यर्थ हो जाता है, जो कि आपका Documents वेरिफिकेशन आपके फिजिकल के पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराई जाती है, फिर आपकी फिजिकल वगैरह कराई जाती है। तो सब कुछ आपको जो है पहले से प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा और कहीं ना कहीं फॉर्म भरने में भी जो है आपको सारे Documents की आवश्यकता पड़ेगी। तो क्या कैसे है अच्छे से समझिए, वीडियो को पूरा देखिए। यदि आप आरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं सिपाही दरोगा दोनों के लिए, तो किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट आप लोग ले लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट मंथ में आपका फॉर्म ऑनलाइन होने वाला है। तो किरण पब्लिकेशन के द्वारा जो है आपको चार प्रैक्टिस सेट देखने को मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के और लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित, प्रीवियस ईयर के और लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित आपको प्रैक्टिस सेट सिपाही के देखने को मिल जाएंगे, और साथ साथ दरोगा के लिए भी प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस सेट और लेटेस्ट पैटर्न पे आधारित प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे। तो ये चारों प्रैक्टिस सेट आपको ले लेना चाहिए फर्स्ट इंप्रेशन में, और इन बुक से अपनी जो है तैयारी जारी कर देना चाहिए। देखिए, डॉक्यूमेंटेशन में आपको ज्यादा कुछ नहीं चाहिए होता है। आपके पास क्वालिफिकेशनल डिग्री में, जैसे कि आपका जो है कांस्टेबल का बात करें, कांस्टेबल की नौकरी जो है आप अगर नॉर्मली मैट्रिक किए हैं तो आप जो है फॉर्म को भर सकते हैं, और सब इंस्पेक्टर के लिए आपको ग्रेजुएशन मांगा जाता है, जाहिर सी बात है। तो डॉक्यूमेंटेशन में जो है आपका क्वालिफिकेशन में बात करें तो टेंथ का आपको जो है मार्कशीट और एडमिट कार्ड, ये दो चीज चाहिए, मार्कशीट, एडमिट कार्ड और सर्टिफिकेट, तीन चीज आपका टेंथ का चाहिए। ट्वेल्थ का जरूरत नहीं पड़ता है, लेकिन ट्वेल्थ भी रखना है। और जब दरोगा का फॉर्म भरेंगे तो टेंथ ट्वेल्थ के साथ ग्रेजुएशन का भी चाहिए, ठीक। फाइनल ईयर का सारा Documents आपको चाहिए होता है। बहुत लोगों के पास ग्रेजुएशन का, जैसे कि सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर में किसी का एडमिट कार्ड गड़बड़ा जाता है या कुछ इस तरह की Documents हो जाती है, फाइनल ईयर का ओरिजिनल सर्टिफिकेट आप रखिए, आपका काम हो जाएगा। क्योंकि फॉर्म भरते समय आपको सारा डिटेल्स डालना पड़ता है टेंथ का और इधर ग्रेजुएशन का, टेंथ प्लस ग्रेजुएशन, और इसमें सिर्फ टेंथ का। ऑफर भी मांगता है टेंथ ट्वेल्थ जितना आप दिए हैं सब डाल सकते हो। क्वालिफिकेशन में बस यही आपको तीन Documents चाहिए, एडमिट कार्ड, मार्कशीट और ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ठीक, ये तीन चीज आपको चाहिए। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, जो कि सबसे ज्यादा लड़के यहाँ पे घबराते हैं, छूट के लिए जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है, और ये दोनों के लिए आपको कॉमन है। और ये मैं जो भी सारी चीजें बता रहा हूँ, ये जो 2018 में वैकेंसी आई थी उसका ये सारा रिकॉर्ड है, और समझ लो कि उस समय ये सारी Documents मांगी गई थी, और कहीं ना कहीं फिजिकल के समय जो लड़के Documents नहीं दे पाए थे उनको घर लौटे। तो इसलिए जो है अभी अगर आप सारा Documents बनवा लेते हो तो रेलवे की काफी सारी वैकेंसी चल रही है रनिंग में, जैसे कि आपको अभी टेक्नीशियन का भी वैकेंसी आ गया है, आरपीएफ का भी पता चल गया है, इसके साथ साथ और भी तमाम सारी वैकेंसी जो है आपको पता चल गया है, उसका कैलेंडर जारी करके सब कुछ बता दिया गया है। तो इस साल तो कम से कम ये सारा Documents आपको प्रिपेयर कर ही लेना चाहिए, क्योंकि हर वैकेंसी में इसका काम लगने वाला है रेलवे की, ठीक है। तो देखिए, कास्ट सर्टिफिकेट में कहाँ प्रॉब्लम होता है, एससी एसटी और ओबीसी और एक और ईडब्ल्यूएस नया इंक्लूड हो गया है। ये चारों को जो है अपना सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता है। जैसे कि एससी एसटी आपका कास्ट देख लेना कि सेंट्रल में आपका कास्ट क्या होता है। कुछ कुछ स्टेट में आप क्या होता है कि एससी एसटी में रहते हो, स्पेशली एससी में रहते हो, लेकिन जैसे आप सेंट्रल का जब कास्ट सर्टिफिकेट बनवाने जाते हो तो आप ओबीसी में चले जाते हो। तो ये चीज ध्यान रखना है। आपको अपना सर्टिफिकेट कहाँ को बनवाना है, सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का बनवाना है, स्टेट गवर्नमेंट का काम नहीं बनेगा। ओबीसी भी एज it is आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का और ईडब्ल्यूएस भी आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का। तो सब लोग नया बनवा लेंगे। अब कमेंट करके ये मत बताना कि हमारा इस साल का है उस साल का है। सब लोग अगर इस साल का है आपके पास तो ठीक है, नहीं तो इस साल का आप लोग बिल्कुल बनवा लीजिए, क्योंकि इस साल जितनी वैकेंसी 2024 में आने वाली है सब में ये काम लगने वाला है। और ऐसे भी सारी रेलवे की वैकेंसीज आपको इस साल देखने को मिल जाएगी। तो ये सारा सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल का होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट का इस पे सिग्नेचर मोहर वगैरह सब कुछ होना चाहिए, तभी जो है काम चलेगा, क्योंकि आपका ये वैकेंसी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की है, ठीक। अब देखिए कुछ लोग एक्स आर्मी मैन वाले भी फॉर्म भरेंगे, तो एक्स आर्मी मैन जो भी होंगे वो अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट, जैसे नौकरी से आप जब जाते हो ना, रिटायर्ड होकर जाते हो, तो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट आपको मिलता है, तो वो सर्टिफिकेट सबको सम लेना पड़ेगा, वो आपको डीवी के समय लगता है, फॉर्म भरते समय भी आपको हो सकता है देना पड़े। फोटोज जो है दो चार पांच आपको फोटो रखना पड़ेगा, कम से कम दस से बीस फोटो आप बनवा लीजिएगा, क्योंकि फॉर्म भरने से लेकर Joining तक आपको जो है फोटो की आवश्यकता पड़ने वाली है, और लगभग मांगा जाता है कि आप सेम फोटो दे तो ज्यादा उचित रहता है, ठीक है। अब देखिए एनओसी, एनओसी को लेकर भी बहुत ज्यादा लड़कों को कंफ्यूजन होता है। जो ऑलरेडी नौकरी में है उनको एनओसी की आवश्यकता पड़ती है, और एनओसी कब लेकर जाना पड़ता है, देखिए एनओसी जो है आपको जब आपका डीवी होता है उस समय जो है आपसे एनओसी मांगा जाता है। तो जो भी लड़के नौकरी में होंगे तो सबसे पहले तो अपना फॉर्म में मेंशन कर देंगे कि हाँ भैया हम स्टेट गवर्नमेंट की नौकरी कर रहे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट की, ठीक है। और उसके बाद से डीवी के समय आपको एनओसी भी अपना लेके जाना पड़ता है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट इसको कैसे लिया जाता है इसके लिए भी मैंने वीडियो बना के डाला हुआ है, तो आप लोग जाके हमारे चैनल पे देख सकते हैं, ठीक है। डोमिसाइल को लेकर भी कुछ प्रॉब्लम आते हैं तो सभी लोग अपना अपना डोमिसाइल बनवा लेंगे भाई, ठीक है, कि आप किस ऐसे डोमिसाइल का आपका काम तो आपके आधार कार्ड से भी चल जाता है, लेकिन अगर आपका कुछ इधर उधर हो तो आपको जो है अपनी डोमिसाइल भी बनवा लेनी है। कोशिश करना है कि ये जितने कास्ट हमने बताया ईडब्ल्यूएस का नहीं भी रहेगा चलेगा, लेकिन ये तीनों जो है अपना डोमिसाइल बनवा लेंगे, क्योंकि डोमिसाइल की भी आवश्यकता आपको पड़ती है। और एक्स्ट्रा आइडेंटिफिकेशन में बात करें तो आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving licence, कोई में से एक जो है आपका आईडी कार्ड चाहिए होता है। आईडी कार्ड में जैसे कि आपका फोटो रहना चाहिए, वो आपका वैलिड होता है, ठीक। ये एक दो चीज है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपको इसको नोट डाउन कर सकते हो। आपको अपना सारा डिटेल्स जो है, अपने मैट्रिकुलेशन का जो डिटेल्स है, मतलब मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट एडमिट कार्ड पर जो डिटेल्स है, वही सारा डिटेल्स आपको प्रोवाइड करना है, ठीक है। अपने आधार कार्ड का डिटेल्स मत डाल देना, अपने मैट्रिक वाला जितना सारा डिटेल्स है वही डालना, एड्रेस भी, नाम भी, पिताजी के नाम, ये वगैरह वगैरह जो भी सारी चीजें होती है। अब एक और पंगा फंसता है कि बहुत लोगों का नाम में गलती होता है। जैसे मान लेते हैं तुम्हारा नाम विवेक कुमार है, ठीक, अब विवेक कुमार तो चलो ठीक है, ये तो सही हो गया, लेकिन कुछ कुछ क्या होता है कि एम की जगह पर ई हो गया है, चाहे यहाँ ए के जगह ई की जगह पर ए हो गया है, तो इस स्थिति में क्या करना है, फॉर्म तो आप भर दीजिएगा, जो आपका रियल नाम है उस नाम से भर दीजिएगा और फिर आप एफिडेविट बनवा लीजिएगा, एफिडेविट बनता है, ठीक। ये छोटी छोटी गलती है, इस गलती को क्षमा किया जाता है और समझ लो कि एफिडेविट के थ्रू आपका काम हो जाता है। जैसे आपका आधार कार्ड में कुछ गलत हो गया है तो उसको भी एफिडेविट के थ्रू जा सकते हो। आपका एडमिट कार्ड, जैसे टेंथ का एडमिट कार्ड हो गया, मार्कशीट हो गया, इसमें हल्की फुल्की नाम में गलत है तो आप बनवा सकते हो। और ऐसे भी आपका अगर मान लेते हैं कहीं भी कोई भी Documents में गलती है तो उसको आपको करेक्शन करवा लेना चाहिए। ओवर द टाइम आपको जो है करेक्शन करवा लेना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में आपको प्रॉब्लम्स आ सकती है। बाकी एफिडेविट के थ्रू आपका काम हो जाता है, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं पड़ती है। वहीं किसी का मेजर गलती होता है तभी जो है प्रॉब्लम आती है। फैमिली परिवार का कोई भी Documents नहीं लगता है। बहुत लोग कमेंट करते हैं कि पापा जी का आधार कार्ड, मम्मी जी का पैन कार्ड वगैरह वगैरह, तो ये सारा चीज नहीं लगता है, सिर्फ आपका Documents की जरूरत पड़ती है। तो ये सारा Documents जो है आपको तैयार कर लेना है। वाकई में अगर आप, आप, आप जो है आरपीएफ कांस्टेबल या दरोगा का फॉर्म भरना चाहते हो या रेलवे का कोई भी फॉर्म भरना चाहते हो, लगभग ये सारी Documents जो है आपको हर वैकेंसी में लगेगी और फॉर्म भरने से पहले सारे Documents आपका तैयार रहना चाहिए। अब देखिए एक और चीज इसमें आपको क्लियर कट मेंशन किया गया है कि यदि मान लेते हैं कि आपका जो सर्टिफिकेट निर्गत है मैट्रिक का, इंटर का, ग्रेजुएशन का, और उसमें हिंदी इंग्लिश के सिवा अदर कोई लैंग्वेज है, मतलब हिंदी इंग्लिश है तो ठीक है, इसके सिवा कोई अदर लैंग्वेज है तो भैया उसके लिए बाकायदा एक आपको नोटरी तैयार करना पड़ेगा, वहीं एफिडेविट बनवाना पड़ेगा और बाकायदा उस पर सारा कुछ मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो मोस्टली लोगों का हिंदी इंग्लिश में ही जो है सर्टिफिकेशन रहता है, सर्टिफिकेट रहता है, Documents रहता है, लेकिन इसके अलावा अगर कोई अदर लैंग्वेज में है तो आपको ये काम करना पड़ सकता है, ठीक है।